Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ज्वाइन इंडियन नेवी की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है ज्वाइन इंडियन नेवी में, ये फ्रेंड्स आपके यहाँ पर जारी की गई है Indian Navy Agniveer SSR zero one slash दो हज़ार तेईस रिक्रूटमेंट दो हज़ार बाईस के लिए, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इस वैकेंसी या नोटिफिकेशन से रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta.com पर, जहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। बात करेंगे इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड, जो ये वैकेंसी है इसमें मेल एंड फीमेल दोनों ही कैंडिडेट एलिजिबल हैं। टोटल 1400 वैकेंसीज हैं। टेन प्लस टू पास आउट होना मैथ फिजिक्स के साथ, और आपके पास एक सब्जेक्ट केमिस्ट्री, बायोलॉजी या कंप्यूटर साइंस में से एक होनी चाहिए। एक मई 2002 से 31 अक्टूबर 2005 के बीच आपका जन्म होना चाहिए। अब यहाँ पर फ्रेंड्स बात करते हैं इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस की। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये इसका ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल है। यहाँ पर अग्निवीर एसएसआर और अग्निवीर एमआरआर का आपको ऑप्शन जो है मिल जाता है। सबसे पहले यहाँ पर आपको लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के लिए रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको रजिस्टर हेयर का एक ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे। सबसे पहले फ्रेंड्स आप यहाँ पर एंटर करेंगे आपकी मेल आईडी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी जो भी active and valid mail ID है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद आपका मोबाइल नंबर आपको देना है। आपका फ्रेंड्स जो नाम है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद आपका फादर या मदर नेम आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। यहाँ पर ये एंटर करने के बाद नेशनलिटी आपको सेलेक्ट करनी है। नेशनलिटी सेलेक्ट करने के बाद आपको फ्रेंड्स इस कैप्चा कोड को फिल करना है और उसके बाद यहाँ से आप रजिस्ट्रेशन अपना कंप्लीट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपकी जो मेल आईडी है उस पर फ्रेंड्स एक कंफर्मेशन का मेल जाएगा। तो आपको फ्रेंड्स जो आपका अकाउंट है क्लिक हेयर वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से फ्रेंड्स आपके अकाउंट को आपको एक्टिवेट कर लेना है। आपका अकाउंट एक्टिवेट होने के बाद फ्रेंड्स आपके देखिए रजिस्टर मोबाइल नंबर पर आपको यहाँ पर देखिए जो ओटीपी है वो जाएगी, तो आपको इस कैप्चा कोड को फिल करना है और उसके बाद जनरेट ओटीपी पर क्लिक कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपके रजिस्टर में जो मोबाइल नंबर है उस पर जो ओटीपी आएगी वो आपको यहाँ पर फिल करनी है और उसके बाद आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना है। पासवर्ड कैसा होना चाहिए, तो पासवर्ड में देखिए कि स्पेशल कैरेक्टर जो कि आपको यहाँ पर दिए गए हैं at the rate star percentage वो आप मेंशन करेंगे, कैपिटल लेटर्स, नंबर्स और साथ में फ्रेंड्स जो स्ट्रेंथ है आपकी लेंथ है वो आठ से बीस कैरेक्टर की होनी चाहिए। तो यहाँ पर जो आपको गाइडलाइन दी गई है कैपिटल लेटर्स, नंबर्स की और स्पेशल कैरेक्टर की, वो आपको उस पासवर्ड में इंक्लूड करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स जब आप पासवर्ड यहाँ क्रिएट कर लेंगे, इस कैप्चा कोड को फिल करने के बाद आप यहाँ से सबमिट कर सकते हैं। अगर आपको देखिए पासवर्ड यहाँ पर क्रिएट करने में कोई भी इशू आ रहा है।
तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए मैं सैंपल के तौर पर आपके सामने पासवर्ड एक सैंपल लिखकर दिखा रहा हूँ। जैसे आपने कैपिटल लेटर्स यूज़ कर लिया, आपने स्मॉल लेटर्स यूज़ कर लिए, आपने नंबर्स यूज़ कर लिए और कोई भी स्पेशल कैरेक्टर आप अपने उस पासवर्ड में इंक्लूड कर सकते हैं। तो पासवर्ड आपको इंक्लूड करना है और उसके बाद फ्रेंड्स नया पासवर्ड बनाने के बाद आप यहाँ से सबमिट कर देंगे। तो फ्रेंड्स जैसे ही आपका अकाउंट एक्टिवेट होगा, आपका जो नया पासवर्ड है वो जनरेट होगा। अब आपको यहाँ पर आपके रजिस्टर मेल आईडी, आपने जो नया पासवर्ड बनाया है और फ्रेंड्स जो ये कैप्चा कोड आपको यहाँ पर दिया गया है, ये कैप्चा कोड फिल करने के बाद आप यहाँ से डायरेक्टली लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद फ्रेंड्स कुछ इंस्ट्रक्शंस आपके सामने ओपन होंगे, आपको इन्हें रीड आउट करना होगा। और यहाँ पर फ्रेंड्स एक चीज ध्यान रखिएगा, जो फोटोग्राफ आप अपलोड करेंगे उसमें फ्रेंड्स आपके जो चेस्ट है उस पर आपको फ्रेंड्स ब्लैक स्लेट रखनी होगी और उस पर आपका जो नाम है और डेट ऑफ फोटोग्राफ वो आपको फ्रेंड्स मेंशन करना होगा। अब जो डेट ऑफ फोटोग्राफ है वो नवंबर 2022 से पहले का नहीं होना चाहिए, तो ये चीज़ फ्रेंड्स आपको ध्यान रखनी है। इसके बाद फ्रेंड्स आप click here to fill details पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आने के बाद फ्रेंड्स सबसे पहले आपको यहाँ पर डोमिसाइल या आपका रेजिडेंट स्टेट सेलेक्ट करना होगा, किस स्टेट के आप निवासी हैं। आपका आधार कार्ड नंबर आप यहाँ पर देंगे, आपका कोई भी अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर आप यहाँ पर दे सकते हैं। आपका फ्रेंड्स डीओबी क्या है, मीन्स डेट ऑफ बर्थ क्या है, आप इस कैलेंडर पर क्लिक करेंगे, आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देना है आपको आपका नाम। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको सबसे पहले देना होगा फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और आपका जो लास्ट नेम है वो आप यहाँ एंटर कर सकते हैं। आपका जो पेरेंट्स नेम है वो आपको यहाँ पर फ्रेंड्स एंटर करना होगा। तो फ्रेंड्स ये फ्रेंड्स आपको आपके अकॉर्डिंग जानकारी यहाँ पर फिल करनी है। इसके बाद आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है आपका जेंडर। इसके बाद है फ्रेंड्स आइडेंटिफिकेशन मार्क। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो आपके चेहरे पर, हाथ पर जो आपके जो है विजिबल हो, कोई भी कट का निशान, कोई भी मोल, कोई भी बर्न का निशान, तो आप यहाँ पर उसकी जानकारी दे सकते हैं। तो दो आइडेंटिफिकेशन मार्क आपको यहाँ पर देने होंगे। मैरिटल स्टेटस आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर जो कैंडिडेट है मेल एंड फीमेल दोनों ही एप्लीकेबल हैं, पर अनमैरिड होना जरूरी है। इसके बाद है फोटोग्राफ, सिग्नेचर और आपका डोमिसाइल या रेजिडेंट प्रूफ। अब यहाँ पर देखिए जो फोटोग्राफ है इसका साइज आपको दिया गया है, सिग्नेचर का साइज दिया गया है, डॉक्यूमेंट का साइज दिया गया है। और ये चीज़ ध्यान रखिएगा, फोटोग्राफ पर फ्रेंड्स ब्लैक स्लेट के साथ और उस पर आपका नाम और डेट ऑफ फोटोग्राफ होना ज़रूरी है, तो ही वो एप्लीकेबल माना जाएगा। तो आप ब्राउज पर क्लिक करेंगे, फाइल को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर अपलोड कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स सैंपल के तौर पर मैंने जानकारी जो है फिल कर दी है। आपको यहाँ पर जो जानकारी है वो फिल करने के बाद आपको दिए गए डाटा पर सेव करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपके सामने ऑप्शन ओपन होगा कम्युनिकेशन डिटेल्स का, आप इस ऑप्शन पर टिक करेंगे। सबसे पहले ऑप्शन है कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस का, मतलब आप जहां पर रहते हैं प्रेजेंट में, तो एड्रेस लाइन वन और एड्रेस लाइन टू आपको मेंशन करनी है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर स्टेट सेलेक्ट करना है, आपको आपका डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है और उसके बाद यहाँ पर आप अपना पिन कोड दे सकते हैं। यहाँ पर जानकारी देने के बाद अब आपका जो कम्युनिकेशन या परमानेंट एड्रेस है वो सेम है तो आप सेम पर क्लिक कीजिए, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री यहाँ पर कर देंगे।
इसके बाद आप इस डाटा को यहाँ से सेव कर देंगे। सेव करने के बाद फ्रेंड्स देखिए आपका जो कम्युनिकेशन सेक्शन है ये भी कंप्लीट हो जाएगा। अब आपको उस क्वालिफिकेशन पर टिक करना होगा। अब क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया आपको यहाँ दिया गया है एसएसआर एमआर के लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको नीचे क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करनी है। आपके अकॉर्डिंग इनमें से जो भी क्वालिफिकेशन आपका है, हाईएस्ट क्वालिफिकेशन जो भी है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपकी हाईएस्ट स्ट्रीम कौन सी है वो आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना होगा। इसके बाद आपकी स्ट्रीम यहाँ पर आ जाएगी और इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए मार्क डिटेल सेलेक्ट करना है। अब देखिए tenth, tenth and twelfth physics, math and chemistry, biology या computer science and tenth and twelfth other than science आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। आपके अकॉर्डिंग जो भी क्राइटेरिया आपका यहाँ पर है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद फ्रेंड्स प्रोसीड कर सकते हैं मार्क्स डिटेल के लिए। अब यहाँ पर आने के बाद फ्रेंड्स देखिए आपको सबसे पहले टेंथ की जानकारी फिल करनी होगी। अब टेंथ में भी फ्रेंड्स यहाँ पर है सबसे पहले टोटल मार्क्स और यहाँ पर है आपके मार्क्स ऑब्टेन, मतलब कितने नंबर्स आपने गेन किए हैं। ऐसे ही फ्रेंड्स यहाँ पर कोई लैंग्वेज जो आपकी है उसके लिए आपके कितने नंबर्स आए हैं, सोशल साइंस में, साइंस में, मैथ्स में। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए फिजिकल एजुकेशन कोई अदर सब्जेक्ट आपके पास है, आप अपनी जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको जो नंबर्स हैं आपके, वो नंबर्स की आपको यहाँ पर एंट्री करनी होगी। नंबर्स की एंट्री करने के बाद आपकी जो परसेंटेज है वो काउंट होकर यहाँ पर आ जाएगी। इसके बाद है अब आपका ट्वेल्थ का डिटेल। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स आपके जो इंग्लिश, आपकी लैंग्वेज में, आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, आपके biology, computer science, physical education या किसी अदर सब्जेक्ट में कितने कितने नंबर्स हैं उसकी जानकारी आपको यहाँ पर देनी होगी। तो सबसे पहले आप टोटल मार्क्स एंटर करेंगे और उसके बाद आपके जो नंबर्स हैं उसकी आप यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स नंबर्स की एंट्री करने के बाद आप नीचे आएंगे। नीचे आने पर फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए टेंथ का serial number of the tenth marksheet number, तो टेंथ का जो सीरियल नंबर है मार्कशीट का वो आपको देना है। किस बोर्ड ने आपका ये एग्जाम कंडक्ट कराया है तो आपको यहाँ पर देखिए बोर्ड की लिस्ट मिल जाती है, आपके अकॉर्डिंग बोर्ड आप सेलेक्ट करेंगे। स्टेट आपको सेलेक्ट करना है जहां पर आपका जो इंस्टीट्यूट है वो आपका आता है वो आपको देना है। स्टेट जिसने आपका टेंथ का एग्जाम कंडक्ट कराया है। इसके बाद आपके स्कूल या इंस्टीट्यूट का नाम आपको यहाँ पर देना होगा और उसके बाद फ्रेंड्स टेंथ की मार्कशीट आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करनी होगी। ऐसे ही फ्रेंड्स आप यहाँ पर अपलोड करेंगे सीरियल नंबर जो कि ट्वेल्थ का होगा। स्टेट आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है जहाँ पर आपका स्कूल या इंस्टीट्यूट है। स्टेट जहाँ से आपका फ्रेंड्स ये एग्जाम कंडक्ट किया गया है, आपके इंस्टीट्यूट का नाम क्या है और फ्रेंड्स इसके बाद आपके बोर्ड का नाम क्या है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। तो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए बोर्ड की लिस्ट मिल जाएगी, आपके अकॉर्डिंग जो भी आपका बोर्ड है वो आप सेलेक्ट करें और उसके बाद डॉक्यूमेंट को अपलोड करने के बाद आप यहाँ से डाटा को सबमिट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए क्वालिफिकेशन एंटर करने के बाद अब आप एग्जाम सिटी चॉइस पर जाएंगे। यहाँ पर आपको सबसे पहले स्टेट सेलेक्ट करना है, आप किस स्टेट में आपका जो एग्जाम सेंटर है वो लेना चाहते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ से सिटी को चूज़ करेंगे। ऐसे ही फ्रेंड्स आप दोबारा से आएंगे नीचे, यहाँ पर फ्रेंड्स आपको स्टेट सेलेक्ट करना है और उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर नेक्स्ट सेंटर ले सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको तीसरा स्टेट सेलेक्ट करना है और अपने जो सेंटर है वो आप चूज़ कर सकते हैं। तो तीन सेंटर्स आपको चूज़ करने हैं। उसके बाद डाटा को आपको यहाँ पर सेव करना है। सेव करने के बाद एडिशनल इन्फॉर्मेशन ओपन हो जाएगा। अब आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है तो यस कीजिए और एनसीसी विंग कौन सी है, ग्रेड क्या है और सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना होगा, नहीं तो आप यहाँ पर नो कर देंगे। स्विमिंग आती है नहीं आती है आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। स्पॉन्सर्ड कैंडिडेट है तो यस कर सकते हैं और स्पॉन्सरशिप किस टाइप की है वो आपको सेलेक्ट करना है, नहीं तो आप यहाँ पर भी नो करेंगे। और एक बार नो करने के बाद फ्रेंड्स डाटा को आप यहाँ पर सेव कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपके प्रेफरेंस का। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको प्रेफरेंस मिल जाती है। प्रेफरेंस पर आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको प्रेफरेंस वन आपको देनी है। जैसे आप एमआर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आप यहाँ पर जो भी पोस्ट के लिए आप एप्लीकेबल होंगे आपकी यहाँ पर इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग आपको उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर प्रेफरेंस देखने को मिलेगी। इसके बाद फ्रेंड्स आपका यहाँ पर प्रेफरेंस मान लीजिए आप कोई और देना चाहते हैं, अगर आप मान लीजिए प्रेफरेंस नहीं देना चाहते हैं तो आप नो रेफरेंस कर सकते हैं और अगर आप तीनों के लिए प्रेफरेंस देना चाहते हैं तो तीनों के लिए प्रेफरेंस यहाँ पर आप दे सकते हैं। और उसके बाद फ्रेंड्स दिए गए सेव वाले ऑप्शन पर आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स जैसे ही आपकी प्रेफरेंस कंप्लीट होगी इसके बाद फ्रेंड्स आपको इस पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर आने के बाद फ्रेंड्स जो पेमेंट सेक्शन है यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए पेमेंट डिटेल्स का आपको ऑप्शन मिलता है। अब यहाँ पर देखिए आप अग्निवीर एम आर एम एम आर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर अग्निवीर एम आर सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको केवल इसी के लिए पेमेंट करना होगा। यहाँ पर फीस प्लस में जीएसटी आपको यहाँ मिल जाती है और आपको अमाउंट जो पेबल है वो आपको मिल जाएगा। अब आप मान लीजिए यहाँ पर एसएसआर के लिए भी आवेदन करना चाहते हैं तो आपको एसएसआर का भी ऑप्शन मिल जाता है, तो आप यहाँ पर एसएसआर के लिए भी पेमेंट कर पाएंगे। तो ये फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए दोनों पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहें तो दोनों के लिए कर सकते हैं। अगर आप सिर्फ मान लीजिए एसएसआर के लिए अप्लाई करना चाहें तो आप सिर्फ एसएसआर के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप इनमें से किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। आप दोनों पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हैं तो दोनों के लिए अप्लाई कीजिए, अगर आप सिर्फ एक पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हैं तो सिर्फ आप एक पोस्ट को ही अप्लाई करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप पे नाउ वाले ऑप्शन पर टिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए ट्रांजैक्शन अमाउंट आपको मिल जाएगा और पेमेंट मोड आपको यहाँ मिल जाएगा कि आप किस तरह से पेमेंट करना चाहते हैं, यूपीआई से, नेट बैंकिंग से, डेबिट कार्ड से, कार्ड से, तो वो आप यहाँ पर ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स कंटिन्यू पेमेंट पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद देखिए क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड का ऑप्शन है, कोई भी एक ऑप्शन को सेलेक्ट करें, अपने कार्ड को सेलेक्ट करें और उसके बाद कार्ड के डिटेल्स को आपको फिल करना है और उसके बाद फ्रेंड्स पे नाउ वाले ऑप्शन पर टिक करना है। जैसे ही आपका पेमेंट यहाँ पर वेरीफाई होगा, कंप्लीट होगा, इसके बाद फ्रेंड्स आप अपना जो प्रिंट आउट है वो निकाल कर अपने पास रख सकते हैं।
इसके लिए फ्रेंड्स आपको देखिए दोबारा से अप्लाई लिंक पर क्लिक करना होगा। आप आएंगे इस पोर्टल पर और पोर्टल पर आने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ व्यू एप्लीकेशन का ऑप्शन मिल जाएगा और प्रिंट का ऑप्शन मिल जाएगा, जहाँ से आपका जो प्रिंट आउट है वो निकाल कर अपने पास आप रख पाएंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस वीडियो हमने बात की Indian Navy Agniveer SSR का और एमआर का, दोनों का ही फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं। स्पेशली ये वीडियो एसएसआर का था, प्रोसेस दोनों के ही वीडियो के लिए सेम रहेगी, तो आप जिन भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहें अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये अपडेट पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक SUBSCRIBE एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.